अरे क्या हुआ, रो क्यों रही हो? यार मैं बहुत अनलकी हूँ, मुझे stock market में हमेशा लॉस होता है। लेकिन stock market में लॉस या प्रॉफिट का लक से क्या लेना देना है? यार जब भी मैं कोई स्टॉक लेती हूँ ना, लेने के पहले तक वो हर दिन बढ़ रहा होता है, रोज बढ़ रहा होता है। जैसे ही मैं लेती हूँ वो या तो वही रुक जाता है, थोड़ा बहुत मूव करता है या फिर नीचे जाने लगता है। तो इसका मतलब हुई ना मैं अनलकी? अरे नहीं, देखो stock market में सेक्टोरल रोटेशन एकदम नॉर्मल है। मतलब मतलब ये कि stock market में एक स्टॉक, एक सेक्टर परफॉर्म करता है, रैली शो करता है, अपने पीक पे पहुंचने के बाद कंसोलिडेट करता है, कई बार थोड़ा करेक्शन देता है और फिर उसके कंसोलिडेशन फेज के ओवर होने के बाद फिर से रैली शो करता है। जब एक सेक्टर रैली दे रहा होता है, दूसरा सेक्टर कंसोलिडेट कर रहा होता है, और जब पहला सेक्टर कंसोलिडेट करता है, दूसरा सेक्टर रैली देता है। तो एज अ आइडियल इन्वेस्टर और ट्रेडर आपको क्या करना है, जब कोई भी स्टॉक अपने कंसोलिडेशन फेज में है, रैली के लिए रेडी है, तब उसे बाय करना चाहिए। अगर आप ट्रेडर हो तो जब वो रैली देने के बाद अपने पीक पर हो तब उसमें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। और अगर आप इन्वेस्टर हो तो उसको अवॉइड करो, जो रैली है उसे देखो, खुश हो, फिर जब वो वापस कंसोलिडेट करे तब और एक्यूमुलेट करो, क्योंकि over a period of time ये सेक्टोरल रोटेशन चलता रहेगा और स्टॉक अपने पेस पे ग्रो करता रहेगा। तो इसीलिए stock market में प्रॉफिट्स या लॉसेस का लक से लेना देना नहीं, but proper strategy, proper timing से लेना देना है। ओ, तो अभी इस टाइम पे कौन सा ऐसा सेक्टर है जो रैली देने वाला है और जिसमें हमें इन्वेस्ट करना चाहिए? ओके, तो अब कौन सा सेक्टर रेडी है अपने नए रैली के लिए, वो देखते हैं एक वीडियो शूट करके, ताकि तुम्हारे साथ साथ सारे व्यूअर्स को भी पता पड़ जाए। Let's start. Hey everyone, welcome back to Investopedia India, world of wealth creation with Shefali Garg. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ सेक्टर जो एकदम रेडी है अपने आउटब्रेक के लिए, एक अच्छी रैली देने के लिए। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या रीजंस है कि मुझे लगता है इस सेक्टर में इतना पोटेंशियल है और ये एक रैली देने वाला है। प्लस हम इस सेक्टर के best stocks to buy now भी देखेंगे। लेकिन ये वीडियो मैं स्टार्ट करूं उसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है, अगर आप पहली बार चैनल देख रहे हैं, आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज अभी subscribe and bell button press करके चैनल सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप प्रीमियम पेड सर्विसेज का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो नीचे ज्वाइन बटन के थ्रू आप ट्रेडर, इन्वेस्टर और multibagger प्लान मंथली बेसिस पे ले सकते हैं। अगर आप डिस्काउंटेड रेट्स पे ईयरली प्लान लेना चाहते हैं ट्रेडर, इन्वेस्टर और multibagger के, या फिर आप लेना चाहते हैं PMS, LMS services, portfolio review services और भी कई सारे कस्टमाइज्ड प्लान्स, तो आप अपना फ़ोन उठाइए, हमें कांटेक्ट कीजिए या तो व्हाट्सएप के थ्रू या कॉल के through nine eight two one six double one double six seven पे, या फिर आप मेल कर सकते हो Investopedia India zero at the rate Gmail dot com पे, या फिर आप नीचे कमेंट करके भी बता सकते हो।
ऑल्सो मुझे कमेंट करके नीचे बताइए आपके हिसाब से ऐसा कौन सा सेक्टर है जो अब रैली शो करने वाला है एंड ऐसा कौन सा टॉपिक है जिस पे आप नेक्स्ट वीडियो चाहते हैं। ये दोनों ही बातें नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। Now let's start with the video. तो जो सेक्टर आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो इंडियन इकोनॉमी का फोर्थ लार्जेस्ट सेक्टर है। Yes, we are talking about fast moving consumer goods and services, FMCG sector. FMCG sector broadly तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है या सब सेक्टर्स में डिवाइड किया जा सकता है। जो पहला सब सेक्टर है वो है foods and beverages which comprise of 19%। Second is health care which comprise of 31%, और जो रिमेनिंग 50% है उसमें आ जाता है house hold and personal care. अगर हम ज्योग्राफी वाइज डिवाइड करें तो अर्बन सेक्टर का जो एफएमसीजी सेक्टर में कंट्रीब्यूशन है रेवेन्यू में दैट इज 55% और रूरल सेक्टर का कंट्रीब्यूशन है 45%। नाउ इंटरेस्टिंगली जो रूरल सेक्टर है वो एक बहुत ही फास्ट पेस पे ग्रो कर रहा है because of increasing paying capacity. जो पैसा खर्च करने की कैपेसिटी है वो रूरल इंडिया की बढ़ रही है। सेकंड, जो एक एस्पिरेशन होता है एक अच्छे लाइफस्टाइल की तरफ अपने आप को चेंज करने का, अडेप्ट करने का, वो रूरल इंडिया में बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है। Everyone wants to upgrade their lifestyle और इस दोनों ही फैक्टर की वजह से रूरल इकोनॉमी बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है। रूरल इकोनॉमी का जो कंज्यूमर है वो एफएमसीजी सेक्टर के प्रोडक्ट्स को बहुत तेज पे कंज्यूम करना स्टार्ट कर रहा है और इसकी वजह से ओवरऑल एफएमसीजी सेक्टर में एक बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। So on your screen, metro में जो रूरल एरिया में क्वार्टर फोर 2020 में ग्रोथ देखी गई थी वो थी 0.8%, wherein in rural India it was 14.2%। अगर हम बात करें ओवरऑल इंडियन इकोनॉमी की तो एफएमसीजी सेक्टर 2025 तक ये फोरकास्टेड है कि 14.9% की सीएजीआर पर ग्रो करेगा। सो यूथ ग्रोथ पोटेंशियल। इसके अलावा कई सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो इस टाइम पे एफएमसीजी सेक्टर को बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन कर रहे हैं ग्रोथ के लिए, विच इंक्लूड्स जो हमारी इंडियन इकोनॉमी का स्ट्रक्चर है वो, government initiatives, investments, also consumer of India, the thinking process of consumer of India, and also अभी circumstantial factors like inflation. Inflation जो है अब वो थोड़ा नीचे आ रहा है, तो जो रॉ मटेरियल्स थे जो एफएमसीजी सेक्टर के प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए लगते थे उनका प्राइस नीचे आ रहा है, तो ऑब्वियसली एफएमसीजी सेक्टर का प्रॉफिट बढ़ेगा, बॉटम लाइन में इट वुड अफेक्ट, क्योंकि अगर रॉ मटेरियल का कॉस्ट कम होगा, दे हैव टू ऑप्शंस, या तो वो अपने प्रोडक्ट का कॉस्ट कम कर दे तो सेल बढ़ जाएगा, तो भी बॉटम लाइन अफेक्ट होगा, यानी कि प्रॉफिट्स बढ़ेंगे। या फिर अगर वो अपना जो प्रोडक्ट का प्राइस है वो कम नहीं करते तो उनका मार्जिन बढ़ जाएगा, राइट। रॉ मटेरियल कम पे आ रहा है, आप ज़्यादा पे बेच रहे हो तो मार्जिन बढ़ जाएगा, उस केस में भी आपका प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी। तो definitely it would be a win win situation for FMCG sector. Now let's look and analyse further more in deep. FMCG sector Indian economy में बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो जीडीपी में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है, ये तो हमने समझ लिया। लेकिन वर्ल्ड वाइड इंडिया का एफएमसीजी सेक्टर या इंडियन इकोनॉमी क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं। एफएमसीजी सेक्टर की चाहे वो कोई भी कंपनी हो वर्ल्ड वाइड, वो इंडियन मार्केट को ज़रूर टैप करती है, यानी अपने प्रोडक्ट को इंडियन मार्केट में ज़रूर लॉन्च करती है या करना चाहती है। और इसके कुछ रीजंस मैं आपको बता देती हूँ। पहला, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो लोकल मार्केट है, डोमेस्टिक मार्केट जिसको कहा जाता है, वो बहुत ज़्यादा बड़ा है साइज में, इसमें अपने आप में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। सेकंड, डेवलपिंग इकोनॉमी से डेवलप्ड इकोनॉमी का जो ये ट्रांजिशन है, इसमें जो इंडियन इकोनॉमी में पैसा आ रहा है, लोगों का पेइंग कैपेसिटी बढ़ रहा है, जो एक एस्पिरेशन है लोगों को हायर लाइफस्टाइल की तरफ अपग्रेड करने की, ये सारी चीज़ें कंट्रीब्यूट कर रही है इंडियन इकोनॉमी को कंज्यूमरिस्ट इकोनॉमी बनाने के लिए। आज तक पहले इंडिया में लोग पैसा कमाते थे और सेव करने पे ज़्यादा ध्यान देते थे, बट अब लोग पैसा कमा के उसको अपनी लाइफस्टाइल अपग्रेड में, अपने पहनने के कपड़ों में, मूवीज़ देखने में, बाहर मॉल्स में शॉपिंग करने में, जाने में, इस चीज़ में ज़्यादा पैसा खर्च करने लग गए। ब्रांड अवेयरनेस बढ़ गई है, लोग moreover everyone wants to use branded products now. इसके अलावा कई सारे हाइजीन प्रोडक्ट्स हैं जिस पे पहले इंडियन इकोनॉमी में एंड रूरल इकोनॉमी में तो बिल्कुल भी पैसा खर्च नहीं किया जा सकता था, लेकिन इंक्रीजिंग अवेयरनेस की वजह से इन प्रोडक्ट्स का सेल बहुत बढ़ गया और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन आ रहा है। For example pads, diapers, V wash and many such hygiene related products for women and kids जो पहले यूज़ नहीं होते थे इंडिया में, अब बहुत ज़्यादा इसका यूज़ एंड इंडस्ट्री का ग्रोथ पेस बढ़ गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें इंडिया की जो पॉपुलेशन है, उसमें जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है वो यूथ है। अगर हम मीडियन एज निकालें इंडियन पॉपुलेशन की तो वो आती है 27। एवरेज अगर मैं निकालूं इंडियन, अ, सिटीजन का कि क्या एज है तो वो आ रही है 27, यानी कि जो पॉपुलेशन है that is young population, youth. तो यूथ ऑब्वियसली कंज्यूम भी ज़्यादा करेगा एफएमसीजी प्रोडक्ट्स को, पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स को, fairness cream, because they want to look good. Plus एक एस्पिरेशन है एक हायर लाइफस्टाइल की, people use perfumes, deodorants, all these lifestyle products which were not very prevalent in earlier times are being used by today's youth. Now let's look at the trends in FMCG revenues over the years from 2016 to 2020. It is on a constant rise side. Now interestingly, अब जो इंडियन इकोनॉमी जिस फेज में लाई कर रही है, इनफैक्ट जो वर्ल्ड इकोनॉमी जिस फेज में लाई कर रही है, there is a swift transition. कई ऐसी चीजें हैं जो new age, internet of things, artificial intelligence, सस्टेनेबिलिटी, ग्रीन एनर्जी, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे हर सेक्टर में, हर लाइफस्टाइल में ये अब आती जा रही है और कैसे ये हर सेक्टर को इम्पैक्ट करेगी वो एनालाइज करना इन्वेस्टमेंट करने के पहले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आने वाले चार पाँच साल बाद में ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेगी। तो आपके जो इन्वेस्टमेंट्स है वो अगर आपने इन चीज़ों को ध्यान में रख के करें तो बहुत फ्रूटफुल होंगे, और अगर आपने इनको इग्नोर करा है तो जो कंपनीज क्योंकि इन पे ध्यान नहीं दे रही वो बहुत पीछे रह जाएंगे। इसलिए it's very important कि हम इसको भी ध्यान में रखें। तो top ten FMCG trends and innovation क्या थे 2022 के, वो हम देख लेते हैं। Sustainability, customer experience, digitalization, e commerce, data analytics and BD, artificial intelligence, direct distribution, internet of things, blockchain, three D print. अब हम पहले ये देख लेते हैं कि एफएमसीजी सेक्टर में इन सारी चीज़ों का कितना परसेंटेज कंट्रीब्यूशन रहेगा। Sustainability 28% and the lowest being 3D printing, blockchain 1% and 2%। Now एक एग्जाम्पल मैं बताती हूँ। सस्टेनेबिलिटी में आज के डेट पे अगर आप देखोगे तो मोस्टली जितने भी प्रोडक्ट्स लॉन्च हो रहे हैं, अगर आप देखोगे कि ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स ज़्यादा महंगे मिलते हैं as compare to normal products. Vegan products का बहुत ज़्यादा चलन चल गया है। जो पैकेजिंग में पहले बहुत ज़्यादा प्लास्टिक मटेरियल यूज़ होता था, आजकल बहुत ज़्यादा बायोडिग्रेडेबल पैकेजिंग यूज़ हो रही है। So all these things are you know the future, और उस पर जो कंपनीज काम कर रही है they are obviously very much into, उनके प्रॉफिट भी बढ़ रहे हैं और उनका फ्यूचर भी सस्टेनेबल ग्रोथ की तरफ वो लोग हैं, फ्यूचर भी सिक्योर्ड है। एक एग्जाम्पल मैं लेती हूँ डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन जो फोर परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है उसका। अभी रिसेंट में एक न्यूज़ आई थी, आपकी स्क्रीन पर है कि नेस्ले ने अपना D to C space launch कर दिया online platform. Now what is this D to C? Direct to consumer. अब ऐसा क्यों करा नेस्ले ने? एफएमसीजी सेक्टर ऐसा सेक्टर है जिसमें बहुत ज़्यादा मिडल मैन इन्वॉल्व है। कैसे? उसमें स्टॉकिस्ट होता है, जो पूरा चेन होता है ना, फैक्ट्री से निकलने के बाद प्रोडक्ट स्टॉकिस्ट के पास जाता है, होलसेलर के पास जाता है, रिटेलर के पास जाता है, शॉपकीपर के पास, और फिर वो अगर कॉलोनीज की छोटी छोटी शॉप है उनको देता है, और फिर वो फाइनली कंज्यूमर तक जाता है। तो हर जो बीच में बंदा इन्वॉल्व है उसका कमीशन इन्वॉल्व होता है। तो इसलिए कंज्यूमर को प्रोडक्ट महंगा मिलता है, लेकिन जो मैन्युफैक्चर कर रहा है उसे भी कोई बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा, और जो बेच रहा है उसे भी कोई बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा। अब ये जो डी टू सी है, डायरेक्ट टू कंज्यूमर, मतलब मैन्युफैक्चरर के पास पूरा प्रॉफिट मार्जिन है, बीच के सारे स्टेप्स गायब हो गए, राइट? तो अब या तो मैन्युफैक्चरर का प्रॉफिट बढ़ जाएगा, या वो अपने सेलिंग प्राइस है उसको कम कर सकता है, डिस्काउंट्स ऑफर कर सकता है। तो अब बेनिफिट होगा या तो कंज्यूमर को या मैन्युफैक्चरर को, और दोनों ही केसेस में it's good. अगर मैन्युफैक्चरर को फायदा हो रहा है, उसका प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रही है तो भी अच्छी बात है, और अगर कंज्यूमर का पैसा बच रहा है तो भी बहुत अच्छी बात है। मिडल मैन सारे इसमें हट जाएंगे। सो, इस तरह के जितने भी न्यू एज चीज़ें आ रही हैं इसको यूज़ करके लॉजिस्टिक्स को बहुत स्ट्रांगली You know जितनी भी ये एआई, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, इनको यूज़ करके लॉजिस्टिक्स इंप्रूव की जा सकती है। ऑल्सो देयर आर एक्सेलरेटर्स जिसकी बेसिस पे टेम्परेचर कंट्रोल किया जा सकता है, तो जो पेरिशेबल आइटम्स है उनका डेटोरिएशन बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया जा सकता है। जो मैन्युफैक्चरर्स का जो रॉ मटेरियल है एंड फिनिश प्रोडक्ट है जो डैमेज होके पूरा वेस्टेज होता था उसको कंट्रोल किया जा सकता है। और भी बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो इन चीज़ों के इम्प्लीमेंटेशन से कंट्रोल की जा सकती है। And this is actually changing the FMCG sector all together. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप इन्वेस्ट कर रहे हो कि आप ध्यान रखो कि कौन सी कंपनीज है जो इन चीज़ों पे ध्यान दे रही है actually. On your screen cumulative FDI inflow share from April 2000 to March 22। Indian processed food market like chips and all, इसका प्रोजेक्टेड है कि ये एक्सपैंड करेगा यूएस डॉलर 470 बिलियन तक बाय 2025 और 2019-20 में इट वाज 263 बिलियन। तो 263 बिलियन से 470 billion just in 2022 to 2025, 5 years. This is a high growth rate. Now food processing का आप देख रहे हो कंट्रीब्यूशन इज 55.2%, क्योंकि ये इसका ग्रोथ पेस मैंने आपको बताया सबसे ज़्यादा होने वाला है। Then comes retail trading, soap, cosmetic, toilet preparations, paper pulp, vegetable oils and then comes tea coffee. Tea coffee का सबसे कम आ रहा है अभी। Let's see what are the government initiatives which is strengthening this sector's growth. So PLI scheme के बारे में आप सबने सुना होगा। Although we are in December right now, तो बहुत जल्दी नए गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स आएंगे यूनियन बजट में, but this is what is there right now. PLI scheme, SETU scheme, FDI organised in retail. अगर हम बात करें यूनियन बजट 2022-23 की, तो उसमें 1725 करोड़ यूएस डॉलर 222.19 मिलियन अलोकेट किया गया था डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स को। पीएलआई स्कीम क्या है? The government PLI scheme gives companies a major opportunity to boost their exports with an outlay of US dollar 1.42 billion. अगर हम इन्वेस्टमेंट्स की बात करें तो government has allowed 100% FDI, foreign direct investment in food processing and single brand out retail and 51% in multi brand retail. So अब देखते हैं कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं इस सेक्टर के जो आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स दे सकते हैं। So Dabur, Emami, ITC, HUL, Nestle, Britannia, Godrej, Tata Consumer, many other stocks are there which can give you very good returns. अगर आप जानना चाहते हैं कि इंडिविजुअली कौन से स्टॉक में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए तो अपना फोन उठाइए, हमें कांटेक्ट कीजिए nine eight two one six double one double six seven पे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगे। अगर ऐसा है तो इसे लाइक कीजिए। Thank you so much.